प्रियाग्राज शहर की सिंगर स्मृती शांगलू के गीत वी थी वो बाते की ग्रैंड लॉंचिंग शहर के इंसी जेट सीसी के ओटूडोरियम में की गई इसके लिए बाकाइदा एक रॉक शो का आयोजन किया गया कारिक्रम का आगाज रॉक शो के साथ किया गया जी हाँ मेरा एल्बम लॉंच हुआ है वो बाते आज यहाँ पे मुख्य अतिती के रूप में सांसद केसरी देवी पडेल जी आई हुई है और उनके द्वारा और अबिराशा गुपता नंदी जी हमारी विशेश्ट अतिती हैं इन दोनों के सामर्थ से हम अपना एल्बम लॉंच कर चुके हैं यह और प्रियाग राज मेरा घर है तो मुझे लगता है कि यहाँ की लोगों से मुझे और मेरे इस एल्बम को बहुत कह रों धाना दुआ है Shall me as northern ओर मैं कश्मीरी पंडित हूँ और मैं यहीं कहना चाहूंगी कि मैं अपने सथे के माध्यम से चाहूंगी कि मैं उस तरव भी कुछ का म करूं जिसके लिए बहुत सारे प्रज्जश्त मेरे दिमाग में है और हमने कुछ इसके लिए डिजाइन किया है और हम जरूर उस पर भी कुछ करेंग जो हुआए है सबसे बड़ी खुशी यह है कि यह मेरी ही धरती प्रयाग राज में लॉंच हो रहा है हमने इसको इसे लिए चुना है क्यूंकि यहां के लोग लोगों का प्यार मुझे मिलें यहां के जो मेरे जानने वाले हैं मेरे शुप चन तक हैं जब उनके सामने ये अल्बम लॉंच हुआ तो मुझे बहुत खुशी महसूस हुई और मुझे लगता है कि उनको भी मुझे इस तरह से देखके बहुत खुशी महसूस हुई हुई रॉक शो के बीच में ही सिंगर स्मृती सांगलू के नए गीत वो बाते की लॉंचिंग की गए स्मृती सांगलू की प्रस्तुती देखकर वहां मौझूद संगीत प्रेमी जूम उठे कारिक्रम में मुख्य अतिती के तौर पर सांसत केसरी देवी पटेल और गैस्ट आफ ओनर के रूप में मेर अभिलाशा गुपता नंदी मौझूद रही